हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gayatri Creations में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं स्लीव्स पर डिजाइन। तो फ्रेंड, अगर आप भी अपनी स्लीव्स को attractive look देना चाहते हैं कि आपकी स्लीव्स सिंपल या सादी ना दिखाई दे, तो उसके लिए ये डिजाइन जरूर ट्राई करें। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमारा जो फैब्रिक है, ये एम्ब्रॉयडरी फैब्रिक जो बचा हुआ था हमने उसी को ही कट कर लिया है, क्योंकि थोड़ी सी एम्ब्रॉयडरी बच जाती है तो उसको हम यूज करेंगे डिजाइन के लिए। और यहाँ पे हमने लिया है समोसा लैश, इसकी हम दो पट्टियां कट करेंगे ऊपर और नीचे की तरफ लगाने के लिए। वीडियो को एंड तक देखें। ये सिंपल सी डिजाइन भी आपकी बाजू को काफी attractive look देगी। तो देखिए, हमें किनारी पर समोसा लेस को इस तरीके से लगाना है। ये पट्टी की फ्रंट साइड है और हमें उल्टी समोसा लेस रखनी है और इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। बीच में हम गोटा पत्ती यूज करेंगे। गोटा लगाने के लिए हमने सिंपल बाजू पे गोटे को रखना है और सिलाई लगानी है। हम दो लाइनें गोटे की लगाएंगे। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, share और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। साथ में जो bell icon है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत मिले। और यहाँ पर हमने उल्टी बाजू रखी है, यानी जो कपड़ा हमने लिया है वो उल्टा लिया है और पट्टी भी हमने उल्टी ही रखनी है और सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगानी है। देखिए, इस तरीके से जो हमने समोसा लेस पर सिलाई लगाई थी उस पर ही हम दोनों पट्टियों को, दोनों स्लीव्स और पट्टी को जोड़ते हुए सिलाई लगाएंगे। एक्स्ट्रा पट्टी को कट करेंगे। और अब ये हमारी फ्रंट साइड है और इस तरीके से हम मोड़ देंगे, किनारी पर सिलाई लगाएंगे और फिनिशिंग के लिए अच्छे से जोड़ देंगे। अब यहाँ पर इस तरीके से मोड़ते हुए हमें किनारे पर दूसरी सिलाई भी लगा लेनी है। तो इस तरीके से आपकी जो स्लीव है वो भी आपको सिंपल नहीं लगेगी। आप चाहे तो इसे किसी भी तरीके से लगा सकते हैं। आप कुर्ती के दामन पर भी इसे लगा सकते हैं। यहाँ मैंने स्लीव्स पे लगाया है। और अगर आपकी स्लीव छोटी होती है या आपकी सूट की लेंथ छोटी होती है तो आप उसको बढ़ाने के लिए भी इस तरीके से डिजाइन बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर पूरी स्लीव्स का जो लुक है वो इस तरीके से है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं।
तो फ्रेंड मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching my video.